नमस्कार, मैं संजय शुभांकर स्टोरी प्लेनेट में आप सबका स्वागत करता हूं। कहानियों की श्रृंखला में आज प्रस्तुत है मनीषा कुलश्रेष्ठ जी की कहानी बिगड़ैल बच्चे। साहित्य पटल पर एक प्रतिष्ठित नाम है मनीषा कुलश्रेष्ठ। मनीषा जी के कई कहानी संग्रह और उपन्यास जैसे कठपुतलियां, कुछ भी तो रोमानी नहीं, बौनी होती परछाई, शिगाफ, स्वप्नपाश, किरदार, पंचकन्या और मल्लिका प्रकाशित हो चुके हैं। मनीषा जी को राजस्थान साहित्य अकादमी से चंद्रदेव शर्मा नवोदित प्रतिभा पुरस्कार, रांगेय राघव पुरस्कार के साथ साथ डॉक्टर घासीराम वर्मा और कृष्ण प्रताप कथा सम्मान से सम्मानित भी किया गया है। तो प्रस्तुत है मनीषा कुलश्रेष्ठ जी की कहानी बिगड़ैल बच्चे का पहला भाग। वे तीन युवा पिंक सिटी ट्रेन में सुबह सुबह 6 बजे मेरे बाद चढ़े थे। रेल के सबसे पीछे वाले सुनसान पड़े डिब्बे की मानो रुकी हुई सांसें एकाएक चल पड़ी हों। तेज स्वर में बातचीत, छेड़छाड़ करते हुए तीनों सामान स्वयं लादे विदेशी पर्यटकों की नकल में ये पर्यटक साफ साफ देसी दिखाई पड़ रहे थे। बात बात में अंग्रेजी गालियों का इस्तेमाल मुझे बहुत नागवार गुजर रहा था। आते ही धम्म से उन्होंने सारा सामान सामने की सीट पर पटक दिया। एक खुल्लम खुल्ला सी मध्यम वर्गीय आधुनिक किस्म की लापरवाही उनकी हर बात में झलक रही थी। चाहे वो बातचीत का लहजा हो, सामान फेंकने का अंदाज, चाल ढाल, या कि बाल हों, चप्पलें हों, चाहे बिना मोजे वाले जूते हों या फेडेड जीन्स, वो जो भी कर रहे थे उनकी नजर में फैशन था, आधुनिकता थी। इस आधुनिकता में उनका मध्यम वर्गीय अभाव कुछ ढक रहा था तो कुछ उघड़ भी रहा था। पिंक सिटी दिल्ली के सराय रोहिल्ला स्टेशन से सीधे 6 बजे चलती है और दोपहर 3 बजे जयपुर पहुंचती है। तो सुबह 5:30 बजे ही मुझे मेरा बेटा ट्रेन में बिठाकर सामान व्यवस्थित करके एक कप एस्प्रेसो कॉफी सामने के स्टॉल से लाकर मुझे पकड़ाकर चला गया था। पहले से बैठा बल्कि खाली बैठा भारतीय यात्री, उस पर महिला यात्री और फिर मेरे जैसा कल्पनाशील, हर नए चढ़ने वाले यात्री की वेशभूषा, शक्ल, बातचीत के लहजे, नामों के चलन के अनुसार उसका प्रदेश परिवेश भांपने का प्रयास करता है। यकीन मानिए, बस वैसा ही कुछ मैं भी कर रही थी। अजीब किस्म का शौक है ना, दूसरों के मामले में नाक घुसाने का नितांत भारतीय शौक। निश्चित रूप से तीनों गोवा के निवासी लग रहे थे। केवल शक्ल सूरत से मैंने ये निश्चय नहीं किया था, क्योंकि लड़की ने जो टी शर्ट पहन रखी थी उस पर सामने ही लिखा था, my Goa the heaven on the earth. गले में काले धागे में चांदी का एक बड़ा सा क्रॉस लटका हुआ था। यही नहीं, वे कभी अंग्रेजी में और कभी कोंकणी भाषा में बात कर रहे थे। गिटार, कैमरा, वॉकमैन के अलावा तीन पुराने से बैग, ढेर सारे चिप्स और कोल्ड ड्रिंक्स की बॉटल्स और कुछ पत्रिकाएं लेकर वे तीनों चढ़े थे। और अब वे एकदम मेरे सामने वाली सीट पर अस्त व्यस्त से जम गए। एक लड़की तो थी ही, बाकी दो लड़के थे, एक छोटा और एक बड़ा। तीनों उत्तर भारत के टूरिस्ट मैप पर सर से सर जोड़कर नजर गड़ाकर कुछ कार्यक्रम बना रहे थे कोंकणी भाषा में, और लापरवाही से उनका कैमरा सीट के कोने में रखा था। मैं मन ही मन कुनमुनाई कि लगता है इन्हें उत्तर भारत, खासतौर पर दिल्ली के जेब कतरों, उठाईगिरों का कोई अनुभव है नहीं या कभी सुना नहीं होगा। मैंने सोचा कि आगाह करूं, पर मेरी तरफ डाली गई उनकी उदासीन दृष्टि अब तक मुझे चिढ़ा गई थी। सो मैंने सोचा, मुझे क्या पड़ी है। मैप देखने के बाद तीनों अपनी अपनी जगह पर खिसक गए। बैग ऊपर वाली बर्थ पर लापरवाही से फेंक दिए गए। गिटार बड़े वाले ने अपने पास गोद में बहुत ही प्यार से रख लिया, जैसे कोई पालतू जानवर हो। वॉकमैन छोटे ने कान पर लगा लिया। खाने पीने का सामान लड़की ने अपने पास के बैग में डाल दिया था। लड़की सांवली होने के बावजूद आकर्षक थी। हाँ, बाल बेढंगे से थे। घुंघराले काले बालों में कत्थई और सुनहरे रंग की कई लटें रंगा रखी थी उसने। ऐसा लग रहा था कि सफेद बालों को घर पर मेहंदी लगाकर छुपाने की कोशिश की गई हो। मुझे अपने कॉलेज की मिसेस बत्रा याद आ गई। वो अपने खिचड़ी बालों में मेहंदी लगाकर ऐसी ही लगा करती थी। पर ये फैशन है आजकल का, बेढंगा फैशन। मेरे अंदर की प्रौढ़ होती हुई महिला किचकिचाई। लड़कों में सबसे छोटा लड़का चेहरे मोहरे से उस लड़की का भाई लग रहा था। हाँ, उसकी नाक और होठों की बनावट बिल्कुल लड़की जैसी ही थी। वो लड़की जरा लुनाई लिए हुए सांवली थी और ये लड़का बिल्कुल काला, वही जिसने कानों में अब वॉकमैन के ईयर प्लग लगा रखे थे और पैर हिलाते हुए गुनगुनाता जा रहा था। कभी कभी वो आसपास के वातावरण से बेखबर होकर जरा ऊंची आवाज में गाने लगता। तब लड़की उसे कोनी मार देती। बड़े लड़के के हाथ गिटार के तारों को हल्के हल्के सहला रहे थे।
वो कोई अंग्रेजी गीत गुनगुना रहा था और मीठी नजरों से लड़की को देख रहा था। लड़की ने मुस्कुराकर नजरें खिड़की के बाहर दौड़ा दी। जिस खिड़की के पास वो लड़की बैठी थी वहां दो चार सड़क छाप मंचले मंडराने लगे थे। ठेठ सड़क छाप हिंदी के कुछ गंदे फिक्रे कसे गए जो लड़की को समझ में नहीं आए, पर लड़की होने की छठी इंद्री से वो समझ गई कि उसके कपड़ों को लेकर कुछ कहा गया है। उसने आधी खुली पीठ वाला छोटा सा बड़े गले का नाभि दर्शना टॉप पहना हुआ था। नाभि में चांदी की बाली पहनी हुई थी। बड़ा लड़का उसका असमंजस तुरंत समझ गया और आवेश की हल्की परछाई उसके चेहरे पर आई। उसने उसे बैग में से निकालकर एक लंबी बांह की शर्ट पकड़ा दी, फिर छोटे लड़के को खिसकाकर खिड़की के पास बिठा दिया। लड़की को बीच में बिठाकर वो उसके एकदम करीब अपनी बांह का सहारा देकर बैठ गया। लड़की ने लापरवाही से उसकी दी हुई शर्ट को पहन लिया बिना बटन लगाए। अब तक ट्रेन ने सीटी दे दी थी। जिन्हें इस ट्रेन में चढ़ना था चढ़ गए थे और अपनी अपनी जगह खोजने लगे थे। ये एक सेकंड क्लास का डब्बा था। मेरे बगल में एक अधेड़ सज्जन आ बैठे और उनकी पत्नी भी। छोटा लड़का एकदम मेरे सामने था। उसने हरा बरमूडा और फूलों की छींटों वाली पीली शर्ट पहन रखी थी। सामने के कुछ खड़े बाल सुनहरे होने की हद तक ब्लीच किए गए थे। ट्रेन चलते ही उस छोटे लड़के ने वॉकमैन की आवाज बढ़ा दी थी, इतनी कि मैं तक सुन पा रही थी। एक घना शोर और बीच बीच में किसी पॉप गायिका की आवाज। एक मिनट बाद जब मुझसे शोर सहन नहीं हुआ तो मैंने उसके पास थोड़ा झुककर पूछ लिया कि मैडोना है? मैंने सोचा वो बात में छिपे व्यंग को समझ जाएगा और आवाज धीमी कर देगा। लड़की ने सिर हिलाया, बुरा सा मुंह बनाया और कहा, no, she is not for our generation, he likes Shakira and Britney. मैं साथ लाई किताबों में से कुछ भी नहीं पढ़ पा रही थी। 15 मिनट तक मैं वो कान फाड़ू संगीत सुनती रही। अधेड़ व्यक्ति मेरी परेशानी भांप रहे थे जो मेरे बगल में बैठे थे। उन्होंने छोटे लड़के के घुटने पर थपथपाया। उसने ईयरफोन हटाया और उनकी तरफ चिढ़े हुए अंदाज में देखने लगा। संगीत ईयरफोन में से निकलकर ट्रेन के सरपट संगीत से पूरी तरह टक्कर ले रहा था। फॉर एवर फॉर एवर, टों छक टों छक छुक छुक। अगर तुम इतना तेज म्यूजिक सुनोगे तो तुम्हारे कान खराब हो जाएंगे, कान। अधेड़ सज्जन ने विनम्रता से धीरे से उससे कहा। लड़के ने सिर हिला दिया, ये संकेत देते हुए कि पहली बात तो वो कुछ सुन नहीं पा रहा है, दूसरे उसे हिंदी समझ में नहीं आती। उन्होंने थोड़ी तेज आवाज में अंग्रेजी में कहा कि if you will listen loud music your hearing will be damaged. What? उसने तेज आवाज में पूछा और वॉकमैन बंद कर दिया। He is saying you are going to ruin your hearing if you will continue play music so loud.
वे तीनों जोर से हंस पड़े। छोटे लड़के ने हंसी रोकते हुए टूटी फूटी हिंदी में गोवन ढंग से कहा, अच्छा शुक्रिया, और एयरफोन को गले से लटका लिया और वॉकमैन बरमूडा की लंबी लटकती जेब में डाल दिया, जिससे वो और ज्यादा लटक गई। मैं झेप कर उठ खड़ी हुई और हैंड टॉवेल लेकर बाथरूम जाने का उपक्रम करने लगी। मेरे मुड़ते ही आवाज आई, What fucking concern these oldies have? ये आवाज लड़की की थी। Shut up Lisa, she is right. और ये गंभीर आवाज बड़े लड़के की थी। मैं जब बाथरूम से लौटी तो बड़ा लड़का डेबोनियर का सेंटर स्प्रेड देख रहा था। लड़की भी साथ में झुकी हुई थी। बीच बीच में बड़े लड़के की धीमी आवाज में की गई किसी टिप्पणी पर वो उसके बाल खींच लेती या पीठ पर एक मुक्का जमा देती थी। वो अधेड़ सज्जन और उनकी पत्नी अब मेरी ओर सहानुभूति के साथ मुखातिब थे। आपसी परिचय से पता चला कि वो डॉक्टर हैं और उनकी पत्नी अध्यापिका। ये हाल है हमारे देश की युवा पीढ़ी का, ये डॉक्टर साहब कह रहे थे। दिन पर दिन बदतमीज होते जा रहे हैं, बदतमीज, संस्कार बचे ही नहीं है। उनकी पत्नी ने अपने में मशगूल उस युवा त्रयी को घूर कर देखकर कहा। छोटा लड़का थोड़ा झिझका और प्रतिक्रिया में उसने अपनी जांघ तक ऊंचे चढ़ गए बरमूडे को नीचे खींच लिया और खिड़की से बाहर की तरफ देखने लगा। हमारी भी गलती है, हमारे पास समय कहाँ है जो इन्हें संस्कारों का पाठ पढ़ाएं, मैंने ठंडी सांस लेकर कहा। ये देखने में तो मिडिल क्लास लग रहे हैं, पर फैशन और रहन सहन देखो, ये क्रिश्चियन ना होते ही ऐसे हैं। देख रही है ना कितनी बेशर्मी से गंदी गंदी किताबें देख रहे हैं। बड़े बूढ़ों का लिहाज नहीं है इन्हें। डॉक्टर साहब की पत्नी ने फुसफुसा कर कहा, बात खाली एक जाति की नहीं है, हमारी यंग जनरेशन पूरी की पूरी ऐसी है। कुछ वेस्टर्न कल्चर का असर था और बचा खुचा टीवी चैनल्स ने पूरा कर दिया। इन लोगों को इतनी छूट है, हमें कभी थी क्या? डॉक्टर साहब बोल पड़े, देखिए हर पीढ़ी में अच्छाइयां और बुराइयां रही ही हैं। हाँ जी, पर ये पीढ़ी तो इनमें समझदारी नाम मात्र को भी नहीं है। देखो इन्हें, कुछ कर दिखाने, कुछ बनने बनाने की ना तो इनमें काबिलियत है और ना ही अक्ल, ना हिम्मत। सोशल वैल्यूज के नाम पर जीरो है, जीरो। अपनी तर्जनी अंगूठे से जोड़कर उन्होंने जीरो बनाकर दिखाया।
तो वो युवा त्रयी उन्हें आश्चर्य से देखने लगा। दरअसल ये लोग भोगवाद में विश्वास करते हैं, जो आज मिल रहा है भोग लो, कैसे भी पैसा कमाओ और खर्च कर लो, मजे करो बस, बाकी दुनिया जाए भाड़ में। डॉक्टर की पत्नी उन्हें घूर घूर कर कोस रही थी और वे तीनों समझ रहे थे कि हमारी बात का विषय वे तीनों ही हैं। शायद इसीलिए छोटा लड़का वॉकमैन सुनते सुनते जोर से गाने लगा था और उन्हें चिढ़ाते हुए वो लड़की लड़के से एकदम सट कर बैठ गई थी और बड़ा लड़का गिटार पर कोई गोवन धुन बजाने लगा था। अब भोगवाद कहें या भौतिकवाद, देखिए इसमें हम भी कहां छूते हैं। हाँ, पर ये युवा पीढ़ी कुछ ज्यादा ही लापरवाह है। जो भी हो, इन्हीं पर हमारा भविष्य टिका है। भविष्य? ये युवा हमें वृद्धाश्रम के अलावा क्या देंगे? महास्वार्थी है ये पीढ़ी। पहले कभी हमने भारत में वृद्धाश्रमों का नाम सुना था? हमारी सास तो आखिर तक हमारी छाती पर, नहीं मेरा मतलब है कि हमारे साथ रहती रही है। डॉक्टर साहब ने सर हिलाया और किसी सोच में डूब गए, मानो उनकी पत्नी ने पते की बात कही थी। उनकी स्थूल पत्नी नाश्ते का सामान सजाने लगी। लीजिए ना कुछ। जी नहीं, मैं thank you. मैं सफाई से झूठ बोल गई थी। बचपन से मां की बंधाई हुई गांठ सफर में किसी अजनबी से कुछ मत खाना कस गई। डॉक्टर ने तीनों युवाओं से एक औपचारिक आग्रह किया। उन तीनों ने बिना संकोच के एक एक पूरी उठा ली और खाने लगे। मुंह में पूरी ठूसे ठूसे लड़की ने कहा कि very delicious aunty, what pickle is this? ये कहकर एक और पूरी उठाई और उस पर उंगली से अचार लगाकर रोल बनाने लगी। टैंटी, वो उदासीनता से बोली। What tea? Wild fruit, doctor ने समझाया। I thought these are she fishes eggs. No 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 no, we are pure vegetarian. ये कहकर अध्यापिका महोदय ने अपना टिफिन उनके सामने से खींच लिया और मेरी तरफ मुंह करके खाने लगी और मैं खिड़की से सटकर बैठ गई थी। ट्रेन रुक गई, शायद चेन पुलिंग थी। ये दिल्ली के बाहर का औद्योगिक क्षेत्र था। ये रोज का किस्सा है, रोज का। अनेक स्थानीय यात्री इस ट्रेन और फिर 8 बजे तक दिल्ली से चलने वाली हर ट्रेन में चढ़कर आते हैं। फिर बार बार चेन पुलिंग होती है। 2 घंटे में भी दिल्ली की सीमा से ट्रेन बाहर नहीं निकल पाती। शाम की ट्रेनों में भी यही हाल रहता है। काफी समय तो बर्बाद होता ही है, साथ ही ये लोग प्रथम श्रेणी से लेकर आरक्षित शायिकाओं तक सब जगह घुसे चले जाते हैं।
फिर यात्रियों के साथ बदतमीजी से पेश आते हैं। कोई लड़की या सुंदर महिला यात्री दिख जाए तो उसे सट कर बैठ जाएंगे। उसके संरक्षक आपत्ति करें तो झगड़ा। फिर तो ये लोग ट्रेन को चलने भी नहीं देंगे, ट्रेन में तोड़फोड़ करेंगे। और ये व्यवस्था का ऐसा सुराख है जो बंद नहीं हो सकता। सालों पुराना चलन है और यही देखते देखते मैं युवा से प्रौढ़ हो चली हूं। आज भी मुझे इन लोगों से डर लगता है। वो तो सौभाग्य से डिब्बा बहुत पीछे था, सो इस डिब्बे में कोई झुंड नहीं चढ़ा, नहीं तो इस लड़की के कपड़ों और अदाओं पर यहां तो कत्ल ही हो जाते और इसके ये दो मरगिल्ले से संरक्षक कुछ नहीं कर पाते। हिंदी तक तो ठीक से समझ बोल नहीं पाते। मैं भी सोचने लगी कि ये खुलापन, इनकी इस कदर लापरवाही क्या इन्हें खतरों की तरफ नहीं ढकेलती है? उम्र देखो, मुश्किल से 18-19 के होंगे। कैसे होंगे वे दुस्साहसी माता पिता जो इन्हें अकेले दुनिया देखने भेज दिया? यही शायद ऐसे हैं, विद्रोही किस्म के बिगड़ैल बच्चे। तो ये था मनीषा कुलश्रेष्ठ जी की कहानी बिगड़ैल बच्चे का पहला भाग। दूसरा और अंतिम भाग लेके बहुत जल्दी हाजिर होऊंगा। तब तक अपना ख्याल रखिए और अपनों का ख्याल रखिए। धन्यवाद।